Bharat के इतिहास के बारे में कुछ ऐसी बातें जो हर भारतीय को पता होनी चाहिए। दोस्तों, भारत का इतिहास हजारों साल पुराना है। प्राचीन समय में न जाने दुनिया भर में कितनी ही सभ्यताएं हुई, कितने ही साम्राज्य और देश बने, लेकिन उनमें से अधिकांश देशों और सभ्यताओं का आज भी नामो निशान नजर नहीं आता। वहीं दूसरी ओर भारत हमेशा से ही अपने समृद्ध इतिहास, गौरवशाली परंपरा और अत्याधुनिक आविष्कारों के कारण विख्यात रहा है। आज के इस वीडियो में हम प्राचीन भारत के बारे में दस ऐसी बातें बताएंगे जिनके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे और आपको अपने भारत देश पर गर्व भी बहुत महसूस होगा। तो चलिए अब देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। Varanasi, one of the oldest city. Uttar Pradesh में स्थित वाराणसी शहर को दुनिया के सबसे प्राचीन शहरों में से एक माना जाता है। अमेरिकी लेखक मार्क ट्वेन लिखते हैं कि ये शहर इतिहास से भी पुराना है। सभी परंपराओं से प्राचीन ये शहर है। कहा जाता है कि हजारों साल पहले भगवान शिव और माता पार्वती यहाँ पर निवास करते थे। इस शहर को बनारस और काशी के नाम से भी जाना जाता है। बनारस में कुल अस्सी घाट बने हुए हैं। मान्यताओं के अनुसार जो व्यक्ति बनारस में अंतिम सांस लेता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। न सिर्फ हिंदू धर्म के लिए बल्कि बौद्ध और जैन धर्म के लिए भी बनारस विशेष महत्व रखता है। ढाई हजार साल पहले जब भगवान बुद्ध भ्रमण करते हुए काशी पहुंचे थे तो उन्होंने इस शहर को the ancient city कहा था। University of Takshashila. Takshashila university को दुनिया की सबसे पहली और प्राचीन यूनिवर्सिटी माना जाता है, जिसकी स्थापना सन सत्रह सौ ईसा पूर्व में की गई थी। ये यूनिवर्सिटी आज के समय के पाकिस्तान के रावलपिंडी जिले के पास में मौजूद हुआ करती थी। यहाँ पर दस हजार से अधिक स्टूडेंट्स अध्ययन किया करते थे। सोलह साल की आयु के बाद ही इस यूनिवर्सिटी में प्रवेश दिया जाता था। यहाँ पर science, maths, medicine, politics, astrology, astronomy, music और फिलॉसफी जैसे साठ से अधिक सब्जेक्ट्स का ज्ञान छात्रों को दिया जाता था। छात्रों पर पढ़ाई का दबाव नहीं होता था और ना ही यहाँ कोई परीक्षा ली जाती थी। ज्ञान के बदले छात्रों से कोई फीस नहीं ली जाती थी। हालांकि शिक्षा पूरी होने के बाद गुरु दक्षिणा का रिवाज था। कहा जाता है कि चाणक्य भी इसी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर रहे हैं। छठी शताब्दी में विदेशी आक्रमणकारियों ने इस यूनिवर्सिटी को नष्ट कर दिया था। इस यूनिवर्सिटी के बारे में चाइनीज ट्रेवलर फा हाइन ने भी काफी कुछ लिखा है। नालंदा यूनिवर्सिटी। तक्षशिला यूनिवर्सिटी के बाद नालंदा यूनिवर्सिटी विश्व की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी मानी जाती है। ये यूनिवर्सिटी हायर एजुकेशन के लिए प्रसिद्ध थी। इसकी स्थापना पांचवीं शताब्दी में गुप्त काल के दौरान कुमार गुप्त प्रथम ने कराई थी। यहाँ पर भारत के अलावा कोरिया, जापान, चीन, तिब्बत, इंडोनेशिया, ईरान, ग्रीस और मंगोलिया जैसे देशों से भी युवा शिक्षा ग्रहण करने के लिए आते थे।
यूनिवर्सिटी में शिक्षा की कोई फीस नहीं थी, लेकिन इसका एंट्रेंस एग्जाम काफ़ी कठिन हुआ करता था। दस हज़ार से अधिक छात्रों को पंद्रह सौ से अधिक शिक्षक पढ़ाया करते थे। यहाँ पर एक विशाल लाइब्रेरी भी हुआ करती थी जिसमें तीन लाख से अधिक किताबें थीं। कुछ इतिहासकारों का ये भी कहना है कि आर्यभट्ट इस यूनिवर्सिटी के हेड भी रहे हैं। सन ग्यारह सौ तिरानवे में तुर्की आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी ने इस यूनिवर्सिटी में आग लगा दी थी। यहाँ पर इतनी अधिक किताबें मौजूद थीं कि आग कई महीनों तक जलती रही थी। यूनिवर्सिटी के खंडहर आज भी बिहार में मौजूद हैं। Indus valley civilization. Sindhu घाटी की सभ्यता के बारे में तो आपने काफी कुछ सुना होगा। यह विश्व की सबसे प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। मेसोपोटामिया और मिस्र की सभ्यता को इस सभ्यता से पुराना माना जाता है, लेकिन सिंधु घाटी की सभ्यता एक समृद्ध और अत्याधुनिक सभ्यता मानी जाती है। सन उन्नीस सौ बीस के दशक में पहली बार इस सभ्यता के बारे में लोगों को पता चला था। इसका इतिहास करीब तीन हज़ार तीन सौ ईसा पूर्व माना जाता है। हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि ये सभ्यता आठ हज़ार सालों से भी अधिक पुरानी है। मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा आज पाकिस्तान के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पर प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम मौजूद था। नहाने के लिए बड़े बड़े स्नानागार बने हुए थे। बार्टर सिस्टम के जरिए व्यापार किया जाता था। लोग कांस से पीतल और तांबे के बर्तन और हथियार बनाया करते थे। इस युग के लोगों को लोहे के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं थी। एक प्राकृतिक आपदा के कारण ये शहर पूरी तरह से वीरान हो गया। Father of surgery Maharshi Sushruta. Modern science ने करीब चार सौ साल पहले सर्जरी करना शुरू किया था, लेकिन भारत के महान आचार्य और शल्य चिकित्सक महर्षि सुश्रुत ने करीब छब्बीस सौ साल पहले ही सर्जरी करना शुरू कर दिया था। उन्हें सर्जरी के जनक के रूप में जाना जाता है। ऑस्ट्रेलिया के Royal Australia College of Surgery में महर्षि सुश्रुत की मूर्ति भी लगाई गई है। आचार्य सुश्रुत को मोतियाबिंद, हड्डी जोड़ना, कृत्रिम अंग लगाना, पथरी का ऑपरेशन और यहाँ तक कि प्लास्टिक सर्जरी करने में भी महारत हासिल थी। उन्होंने इन सभी चिकित्सक पद्धति के बारे में सुश्रुत संहिता में विस्तार से लिखा है। इस किताब में कुल एक सौ चौरासी चैप्टर्स हैं, जिनमें एक हज़ार एक सौ बीस बीमारियों के बारे में लिखा गया है। इसके अलावा सात सौ से अधिक औषधीय पौधे, मिनरल रिसोर्सेज और एनिमल रिसोर्सेज के बारे में भी आचार्य सुश्रुत ने लिखा है। उनकी लिखी किताब का कई भाषाओं में अनुवाद भी किया जा चुका है। महर्षि चरक। महर्षि चरक कुषाण राज्य के राजवैद्य थे और इन्होंने अपनी शिक्षा तक्षशिला यूनिवर्सिटी से ही प्राप्त की थी। महर्षि जनक पहले फिजिशियन थे जिन्होंने मेटाबॉलिज्म, डाइजेशन और इम्यूनिटी सिस्टम के बारे में बताया था। उनका कहना था कि खराब जीवन शैली से ही इंसान के शरीर में बीमारियां प्रवेश करती रहती हैं।
यदि प्राकृतिक पद्धति के साथ जीवन व्यतीत करें तो इंसान स्वस्थ और निरोगी रहेगा। चरक ने चरक संहिता की रचना की थी। इसे इनक्लोपीडिया ऑफ आयुर्वेदा भी कहा जाता है। चरक ने शरीर शास्त्र, गर्भशास्त्र, रक्ताभिसरण शास्त्र, औषधि शास्त्र के बारे में अपनी चरक संहिता में विस्तार से वर्णन किया है। इसके अलावा टी बी, मधुमेह और हृदय से जुड़ी बीमारियों के निदान और उपचार के बारे में भी लिखा है। Invention of Arabic numericals. आज एक, दो, तीन, चार जैसे नंबर्स को पूरी दुनिया अरेबिक न्यूमेरिकल्स कहती है, लेकिन असल में इन संख्याओं का आविष्कार भी भारत में हुआ था। छठी और सातवीं शताब्दी में भारत के गणितज्ञों ने इन नंबर्स की खोज की थी। साथ ही शून्य का आविष्कार भी भारत में हुआ था। आर्यभट्ट ने शून्य का आविष्कार कर गणित के क्षेत्र में क्रांति लाने का काम किया था। बारहवीं शताब्दी के दौरान अल ख्वारिज्मी और अल किंडी की राइटिंग्स के जरिए सभी नंबर्स यूरोप तक पहुंचे थे और ये दोनों शख्स क्योंकि अरबी थे इसलिए दुनिया में इन नंबर्स को अरेबिक न्यूमेरिकल्स कहा जाने लगा। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी कहा था कि हम भारतीयों के सदैव ऋणी रहेंगे क्योंकि उन्होंने नंबर्स का आविष्कार किया था, जिसके बिना कोई भी साइंटिफिक फॉर्मूला काम नहीं करता। वैमानिक शास्त्र। भले ही आज विमान के आविष्कार का श्रेय राइट ब्रदर्स को दिया जाता है, लेकिन भारत के इतिहास में कई ऐसे महान ज्ञाता हुए हैं जिन्हें विमान बनाने की जानकारी थी। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में ऋषि भारद्वाज ने संस्कृत में वैमानिक शास्त्र लिखा था, जिसमें उन्होंने विमान बनाने की कई पद्धति और हवाई युद्ध के विभिन्न प्रकार के बारे में लिखा था। ऋषि भारद्वाज ने शक्ति युगदम, भूतवा, धूमयान, शिखोदगम, अंशुवा, तारामुख, चंद्रकांत और मरुत्सखा जैसे विमानों के बारे में लिखा है। हालांकि कुछ लोग इस शास्त्र को काल्पनिक मानते हैं और कहा जाता है कि बीसवीं शताब्दी में ये ग्रंथ लिखा गया था, लेकिन शायद कुछ लोगों को ये बात हजम नहीं होती कि प्राचीन भारत आज के विज्ञान से भी ज़्यादा उन्नत और आधुनिक हुआ करता था। रामायण काल में रावण के पास पुष्पक विमान मौजूद था जो मन की गति से हवा में चलता था। पुष्पक विमान के असली होने के भी कई सबूत पाए जा चुके हैं। अदर ग्रेट इन्वेंशंस। इसके अलावा भी प्राचीन भारत के बारे में कई ऐसी बातें हैं जिनके ऊपर यकीन करना थोड़ा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन ये सभी बातें सच हैं। भास्कराचार्य ने सन ग्यारह सौ तिरसठ में ही गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में दुनिया को बता दिया था। उन्होंने सिद्धांत शिरोमणि की रचना की है, जिसमें लीलावती, बीजगणित, ग्रहगणित और गोलाध्याय नामक चार भाग हैं। इस ग्रंथ में गणित, ज्योतिष और खगोल विज्ञान के बारे में काफी कुछ लिखा हुआ है। आज की आधुनिक दुनिया में जॉन डाल्टन को परमाणु की खोज का श्रेय दिया जाता है, लेकिन छह सौ ईसा पूर्व में महर्षि कुणाद ने परमाणु सिद्धांत के बारे में सबसे पहले बताया था। उन्होंने ये भी बताया था कि इससे एक विनाशकारी हथियार भी बनाया जा सकता है। इसके अलावा गति के तीन नियम भी उन्होंने बताए थे, जिन्हें आज दुनिया न्यूटन के तीन सिद्धांत के रूप में जानती है। ऋषि अगस्त्य भगवान राम के पिता राजा दशरथ के गुरु थे। ऋषि अगस्त्य को सप्त ऋषियों में से एक माना जाता है।
इन्होंने ही सर्वप्रथम विद्युत यानी कि इलेक्ट्रिसिटी का आविष्कार किया था। अगस्त्य संहिता में विद्युत यंत्र से लेकर इलेक्ट्रो पेंटिंग तक कई चीजों के बारे में विस्तार से वर्णन किया गया है। सोने की चिड़िया। एक समय पर भारत विश्व में सबसे समृद्ध माना जाता था और ऐसा हो भी क्यों ना, जिस देश का प्राचीन इतिहास इतना स्वर्णिम रहा हो वहां भला किस चीज की कमी रहेगी। भारत को दुनिया भर में सोने की चिड़िया के रूप में जाना जाता था, लेकिन भारत की यही पहचान भारत के लिए एक बड़ा खतरा भी साबित हुई। दुनिया भर के लोगों का ध्यान भारत की ओर आकर्षित हुआ। न जाने कितने ही विदेशी आक्रमणकारियों ने भारत को अनेकों बार लूटा। अरबों खरबों रुपए की संपत्ति विदेशी लोग भारत से लूट कर ले गए। अंग्रेजों ने भी सैकड़ों वर्षों तक भारत को अपना गुलाम बनाया और भारत को कंगाल करने की कोशिश की। दुनिया भारत का सोना रुपया तो चोरी कर सकती है, लेकिन हमारी कला, हमारा इतिहास हमसे कोई अलग नहीं कर सकता। दोस्तों, आज भारत एक बार फिर दुनिया की सबसे मजबूत अर्थव्यवस्थाओं में से एक है और इसका पूरा श्रेय भारत के इतिहास को ही जाता है। तो दोस्तों, कमेंट में भारत माता की जय लिखना ना भूलें। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला या फिर इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे ज़रूर शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ आप मिस ना करें। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।